First Monday sprout dosa. Sprout dosa एक हेल्दी ऑप्शन है, इसलिए स्प्राउट में क्या रहता है, फाइबर के साथ विटामिन ए, सी, के, आयरन और कैल्शियम का ख़जाना रहता है, इसलिए हम फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे स्प्राउट लिए हैं वन कप, उसमें हम दो से तीन हरी मिर्ची ऐड करेंगे, लहसुन, ज़ीरा, धनिया, नमक और हाफ हाफ कप हम वाटर ऐड करेंगे। बाद में हमारी जो ये पेस्ट है वो तैयार हो गया है और उसको फिर हम पैन में
उसको हम पैन में अच्छे होने देंगे।
एक एक साइड से थोड़ा ऑयल डाल डालेंगे और पैन में होने देंगे और हमारा healthy breakfast रेडी है। Second veg uttapam. Veg uttapam एक हेल्दी ऑप्शन है, या आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं या आप ब्रेकफास्ट भी कर सकते हैं। इसमें आप कोई भी वेजिटेबल यूज़ कर सकते हैं, आपके चॉइस पे आपको जो अच्छा लगता है वो वेजिटेबल ऐड करें। सबसे पहले हमने यहाँ पे टू कप चावल लिए हैं और वन कप उड़द दाल लिए है। इसको हम अच्छे से वॉश करेंगे। फोर टू फाइव आवर्स आप रख सकते हैं या ओवरनाइट आप सोक करेंगे। उसके बाद हम छोटे साइज़ के भी बना सकते हैं। आप इस पर कोई भी वेजिटेबल ऐड करो आपकी चॉइस से। मैंने इसमें टोमेटो, कैप्सिकम और हरा धनिया, ऑनियंस ऐड किए हैं। आप आपकी चॉइस के वेजिटेबल ऐड कीजिए और जो आपके किड्स को ज़्यादा पसंद है आप वही वेजिटेबल लीजिए जो कि उनको खाने में टेस्टी लगे। बाद में हमने थोड़ा सा उस पैन में ऑयल ऐड किया है और इसको थ्री फोर मिनट मिनट तक पैन में होने दें और हमारा healthy breakfast रेडी है। थर्ड वेनसडे। वेनसडे हमने sprout matki बनाया है और वो भी एक हेल्दी ऑप्शन है। ये प्रोटीन का, प्रोटीन से रिच रहता है, ये healthy breakfast है। स्प्राउट्स को पहले मटकी को रात भर भिगोने दे, भिगोए, फिर उसको अच्छे से स्प्राउट आने तक किसी नैपकिन में रखे। रात भर से उसमें स्प्राउट्स अच्छे से आ जाते हैं। बाद में हमने पैन में ऑयल लिया, प्याज और कड़ी पत्ता ऐड किया है। हम प्याज को होने दे ब्राउन होए तक और उसमें हमने दो से तीन हरी मिर्च ऐड की है। आप आपके चॉइस से हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। बाद में हमने हल्दी, गरम मसाला और धनिया पाउडर ऐड किया है।
बाद में थोड़ा होने दे। फिर हमने स्प्राउट्स लिए। स्प्राउट्स को हम ऑनियंस और कोरिएंडर से डेकोरेट किया है। फोर्थ, palak laccha paratha. ये भी एक हेल्दी ऑप्शन है बच्चों के लिए या ब्रेकफास्ट के लिए। हमने स्पाइनेक पालक को अच्छे से धो लिया है। बाद में हमने उसमें व्हीट फ्लोर ऐड किया है हाफ कप और हरी मिर्ची का पेस्ट, उसमें हमने लहसुन भी ऐड किया है। हाफ टी स्पून हम सॉल्ट ऐड किया है। बाद में हमने गरम मसाला ऐड कर रहे हैं और थोड़ा सा तिल ऐड किया है। बाद में हम छुरी के मदद से छोटे छोटे उस पर और क्रैक कर देंगे। आप देख ही सकते हैं मैंने कैसे किया है। और फिर उसको अच्छे से रैप करके गोल करके बेल लेंगे। हमें उसको थोड़ा हल्का हल्का बेलना है और फिर एक लच्छा पराठा रेडी है। ये भी हम बच्चों को ब्रेकफास्ट में दे सकते हैं। फाइव kala chana dosa. हम फ्राइडे को काला चना डोसा बनाएंगे और वो भी एक स्प्राउट्स का ही है। देखो ये कितना हेल्दी बना है। आप इसको वेट लॉस में भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई राइस नहीं है या कोई दाल नहीं है। देखो हमने स्प्राउट्स को पहले सबसे पहले अच्छे से स्प्राउट्स आया है, कितना अच्छा काला चनों को हम अच्छे से वॉश कर लिया है। फिर उसके बाद हमने जार में ऐड किए ब्लैक चना, हमने जिंजर और लाल मिर्च ऐड किए। देखो हमारी यहाँ पे पेस्ट रेडी हो गई है। फिर हमने वो पेस्ट में सॉल्ट ऐड किया, आप चाहो तो, और थोड़ा वाटर पानी ऐड कर रहे हैं। आप चाहो तो काले मिरे या गरम मसाला भी थोड़ा ऐड कर सकते हैं आपकी चॉइस से। और देखो ये कितना अच्छा एक हेल्दी ऑप्शन है और एक हेल्दी डोसा बन के तैयार है। और ये आप वेट लॉस में भी यूज़ कर सकते हैं। सिक्स सैटरडे को हम bread sandwitch बना रहे हैं। ये भी हम, हमने इसको थोड़ा हेल्दी तरीके से बनाया है। ये बच्चों के लिए भी एक हेल्दी ऑप्शन है। देखो आप सबसे पहले एकदम टेस्टी दिख रहा है और ये हेल्दी भी है, टेस्ट के साथ हेल्दी। यहाँ पे हमने स्प्राउट्स ऐड किए हैं मूंग के। ये स्प्राउट्स ही यूज़ किए हैं सभी ब्रेकफास्ट में, क्योंकि स्प्राउट्स जो रहता है एक प्रोटीन से भरा रहता है, बहुत ज़्यादा उससे हमें प्रोटीन्स मिलते हैं। देखो हमने धनिया ऐड किया है, हरी मिर्च ऐड कर रहे हैं, लहसुन और नमक ऐड किए। देखो हमारी पेस्ट रेडी है और उसमें हम ब्रेड को डिप कर रहे हैं।
और फिर हमें उनमें ब्रेड को थोड़ा सा पैन में तेल डालना है और ब्रेड को होने देना है फर्स्ट साइड में। बाद में हम आप आपके चॉइस से कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे धनिया, टोमेटो और चीज़ ऐड किया है। ये एकदम healthy breakfast ऑप्शन है बच्चों के लिए या आपके ब्रेकफास्ट के लिए भी। वेजिटेबल इडली सेवन संडे। यहाँ पे हमने राइस लिया है, two cup rice, one one cup उड़द दाल। इसको हमने अच्छे से वॉश किया है और अच्छे से फर्मेंट होने के बाद ये हमारा बैटर रेडी है। यहाँ पे हमने तड़का लिया है, हरी मिर्च, शिमला मिर्च, ऑनियंस, या आपको जो पसंद आते हैं वो वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं आप। यहाँ पे हमने हाफ टी स्पून इनो सॉल्ट लिया है। देखो हमारे स्टीम होने के बाद इडली एकदम फ्लफी बनी है और इसमें एक हेल्दी ऑप्शन है ये भी। आप आप सर्व कर सकते हैं या बच्चों को टिफ़िन पे भी दे सकते हैं। हमने यहाँ पे कोकोनट चटनी बनाई है, इसके साथ हम सर्व कर रहे हैं।